नमस्कार, Zee Rajasthan के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है और मैं हूं लुभावन जोशी। दोस्तों, Rajasthan विधानसभा चुनाव से पहले bjp प्रदेश संगठन में बड़ा बदलाव किया गया है। bjp ने Rajasthan में चित्तौड़गढ़ से सांसद cp joshi को नया प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया है। cp joshi प्रदेश अध्यक्ष के पद पर सतीश पूनिया की जगह लेंगे। bjp के राष्ट्रीय महासचिव अरुण सिंह ने आदेश जारी कर bjp का नया प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया है। अब आपको बताते हैं bjp के नए प्रदेशाध्यक्ष cp joshi के बारे में। चित्तौड़गढ़ से लोकसभा सांसद cp joshi लगातार दूसरी बार सांसद बने हैं। cp joshi bjp के प्रदेश उपाध्यक्ष के पद पर भी रहे हैं। उन्हें अब प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया है। इसके अलावा वो भारतीय जनता युवा मोर्चा और प्रदेश संगठन में कई पद पर भी रह चुके हैं। 2019 में cp joshi पाँच लाख छिहत्तर हजार दो सौ सैंतालीस वोट से जीते थे। उन्होंने छात्र जीवन से ही राजनीति की शुरुआत की थी। इससे पहले उन्नीस सौ पचानवे में जिला परिषद के सदस्य चुने गए। cp joshi ने एबीवीपी से राजनीतिक करियर की शुरुआत की और वे आरएसएस के भी नज़दीकी माने जाते हैं। cp joshi अभी सैंतालीस साल के हैं। ऐसे में bjp की ओर से उन्हें प्रदेशाध्यक्ष बनाकर युवा चेहरे को पार्टी की कमान सौंपी है। cp joshi प्रदेश अध्यक्ष के पद पर सतीश पूनिया की जगह लेंगे। आपको बता दें कि 2019 में तत्कालीन प्रदेश अध्यक्ष मदन लाल सैनी के निधन के बाद पूनिया को प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया था। पूनिया का कार्यकाल 2022 में समाप्त हो गया था, लेकिन उन्हें प्रदेशाध्यक्ष के पद पर बरकरार रखा गया था। अब cp joshi के प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद पूनिया ने cp joshi को बधाई दी। उन्होंने ट्वीट कर आगे लिखा, मैं पार्टी का आभारी हूं कि मेरे जैसे साधारण किसान के घर जन्मे कार्यकर्ता को तीन वर्ष तक जिम्मेदारी देकर सम्मान दिया। इन तीन वर्षों में संगठनात्मक रचना और आंदोलन के द्वारा पार्टी को पूरी ताकत से धरातल पर सक्रिय करने में योगदान दे पाया। एक कार्यकर्ता के रूप में पार्टी के निर्देशानुसार जीवन पर्यंत काम करता रहूंगा। तो विधानसभा चुनाव से पहले bjp ने प्रदेश संगठन में बदलाव कर बड़ा दाव खेला है। cp joshi ब्राह्मण चेहरा हैं। चर्चा है कि cp joshi को प्रदेश अध्यक्ष बनाकर bjp ने मेवाड़ को साधने की कोशिश की है। अब देखना ये होगा कि चुनाव से पहले bjp के इस बदलाव का कितना असर देखने को मिलता है। आज के लिए सिर्फ इतना ही। बने रहें Zee Rajasthan के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। शुक्रिया।